बहुत पुरानी बात है। सोहन नाम का एक जौहरी हीरापुर नामक गांव में रहता था। सोहन बहुत अच्छा हीरों का व्यापारी था। उसे हीरे जवाहरात की अच्छी परख थी। सोहन का छोटा भाई मोहन भी यही काम करता था। सोहन का दस साल का बेटा अर्जुन था। सोहन यूं तो अपना काम बहुत मेहनत से करता था और परिवार का गुजर बसर भी बहुत अच्छा चल रहा था। एक दिन अचानक सोहन की तबीयत खराब हुई और धीरे धीरे सारा पैसा सोहन की बीमारी में लग गया। अंत में सोहन का निधन हो गया। पिता के निधन के बाद अर्जुन अपने आप को अकेला महसूस करने लगा। घर की माली हालत भी अच्छी नहीं थी, तो उसकी माँ ने एक दिन उसके बुलाकर कहा, यह हार लेकर तुम अपने चाचा के पास चले जाओ और उनको इसे बेच देना। वह जो पैसे देंगे उन पैसों से हमारा कुछ दिन गुजारा अच्छे से निकल जाए। वह जो पैसे हमें देंगे उससे हम अपने घर का खर्चा चला लेंगे। हार लेकर अर्जुन मोहन के पास गया। बोला, चाचा जी, माँ ने यह हार दिया है, आप इसे बेच दीजिए और जो भी पैसा मिलेगा उस पैसे से हम अपना कुछ दिन गुजारा कर लेंगे। चाचा ने हार बड़े ध्यान से देखा और चाचा ने अर्जुन से कहा कि बेटा, यह हार तुम घर ले जाओ, क्योंकि अब बाजार में आर्थिक मंदी है, हार के ज्यादा दाम नहीं मिल पाएंगे। जब बाजार ऊंचा होगा तो हार के दाम भी बढ़ेंगे, हमें इसी हार के बहुत अच्छे पैसे मिलेंगे। और कल से तुम मेरे साथ काम पर आ जाना, यहाँ पर तुम्हें मैं बहुत सारा काम सिखाऊंगा और मुझे भी एक लड़के की ज़रूरत है जिसके ऊपर मैं भरोसा कर सकूं। अर्जुन हार लेकर वापस चला गया। दूसरे दिन वह सुबह अपने चाचा की दुकान पर आया और काम सीखना शुरू किया। अर्जुन मेहनती लड़का था। उसने धीरे धीरे हीरे जवाहरातों की परख करनी शुरू करी। उसे धीरे धीरे अच्छे अच्छे जवाहरात देखने को मिले। उन रत्नों की वह परख सीख गया। अब अर्जुन काम करने लगा था तो उसे पैसे भी मिलते थे, जिससे घर की आर्थिक समस्या खत्म हो गई। धीरे धीरे अर्जुन को रत्नों की परख हो गई और दूर दराज के देश शहरों में भी लोग दूर दूर से अपने गहनों को परखवाने के लिए अर्जुन के पास आने लगे। एक दिन उसके चाचा ने उसे बुलाया और कहा, बेटा, जो तुम हार बेचना चाहते थे, जाओ उसे ले आओ, बाजार में अब उसके ऊंचे दाम मिलेंगे। अर्जुन ने घर जाके माँ से कहा, माँ, वो हार दे दो, चाचा ने कहा है कि अभी इस समय अगर हम हार को बेचेंगे तो हमें हार का ऊंचा दाम मिलेगा। माँ ने हार अर्जुन को लाकर दिया।
अर्जुन उस हार को बड़े गौर से देखने लगा। तो अर्जुन ने पाया कि हार नकली है और इसे बाजार में बेचने से कुछ भी पैसा नहीं मिलेगा। वह कुछ सोचता हुआ दुकान पर चला गया और अपने चाचा से कहा, चाचा जी, आपने तो कहा था इस हार के ऊंचे दाम मिलेंगे, पर यह हार तो बिल्कुल नकली है। आपने ऐसा मुझे क्यों कहा? तब चाचा ने कहा कि बेटा, अगर मैं उस दिन तुम्हें कहता कि हार नकली है तो तुम मुझ पर यकीन नहीं करती। तुम यह सोचते कि हमारे चाचा हमारे साथ धोखा कर रहे हैं, इसलिए मैंने उस दिन हार को घर ले जाने को कहा था। और अब तुम ही जब गहनों हीरे जवाहरातों की तुम्हें अच्छी सी परख हो गई है तो तुमने खुद ही परख लिया कि यह हार असली है या नकली है। अर्जुन को अपने चाचा की बात बहुत अच्छी लगी। उसने अपने चाचा के चरण स्पर्श किए, उनका तहे दिल से धन्यवाद किया। चाचा ने अर्जुन को गले लगा लिया। तो देखा बच्चों आपने, इस कहानी से हमें शिक्षा मिलती है कि बड़े जो भी कहते हैं हमें उनकी बात को मानना चाहिए और ज़रूरी नहीं है कि उसी समय हमें वह बात समझ में आए, समय के साथ हमें उनकी बात समझ में आ जाती है। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और जुड़िए हमारे साथ अगली वीडियो देखने के लिए। तब तक के लिए धन्यवाद।